Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, जिन स्टूडेंट के मार्क्स कम हैं और 60 से 70 लाख का उनके पास बजट है, वो उत्तर प्रदेश स्टेट में mbbs कर सकते हैं। यूपी स्टेट ने private medical college के लिए इस साल का न्यू fees स्ट्रक्चर जारी कर दिया है। यूपी स्टेट में total 25 non minority private medical college हैं, जिनमें एक medical college Narayana medical college इसी साल ओपन हुआ है। इस बार भी major SD Singh medical college and hospital Fatehgarh Farrukhabad को परमिशन नहीं मिली है। इसके अलावा इसमें पांच माइनॉरिटी कॉलेज हैं। इस वीडियो में हम कॉलेज वाइज fees के बारे में चर्चा करेंगे, साथ ही साथ अदर fees के अलावा हिडन चार्जेज के बारे में भी बात करेंगे और यह भी इसमें हम चर्चा करेंगे कि इसकी कट ऑफ कितनी रह सकती है। तो वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप counseling के बारे में जानकारी लेना चाहते हैं तो हमारी ऑल इंडिया और State Quota की बुक डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें मैंने प्रीवियस ईयर की कट ऑफ और इसके बाद में प्रोसेस admission का कैसे होता है इसके बारे में पूरा समझा रखा है। इसके अलावा आप हमारी पेड counseling सर्विस भी ले सकते हैं। जैसे ही बुक डाउनलोड करेंगे हमारी टीम आपसे संपर्क कर लेगी। तो आइए सबसे पहले हम जान लेते हैं इसके बारे में कि इनकी कॉलेज वाइज fees क्या है। तो श्री राममूर्ति की तेरह लाख तिहत्तर हजार सात सौ साठ रुपये है। इसके बाद नोएडा की fees बारह लाख उनहत्तर हजार तीन सौ उन्नीस रुपये है। सुभारती की ग्यारह लाख पिचासी हजार एक सौ अड़तीस रुपये है। हिंद की जो हिंद बाराबाकी में है ग्यारह लाख सत्तर हजार छह सौ बारह है। मुजफ्फरनगर की जो सॉरी मुजफ्फरनगर की fees है बारह लाख अस्सी हजार सैंतीस रुपये है। सरस्वती जो हापुड़ में है ग्यारह लाख इक्यासी हजार छह सौ इकहत्तर है। रोहिलखंड बरेली की तेरह लाख तीन सौ दो सौ इक्यावन रुपये है। हेरिटेज जो वाराणसी में है तेरह लाख इक्कीस हजार चार सौ बानवे है। रामा कानपुर की बारह लाख छियासठ हजार तीन सौ उन्यासी रुपये है। हिंद सीतापुर की दस लाख सतहत्तर हजार दो सौ उनतीस रुपये है। मायो की ग्यारह लाख इक्कीस हजार एक सौ बासठ रुपये है। इसके बाद में हम केडी मथुरा की बात करें तो बारह लाख अट्ठाईस हजार दो सौ चालीस है। राजश्री medical college बरेली में बारह लाख अट्ठाईस हजार चार सौ छः है। रामा हापुड़ की तेरह लाख नौ हजार नौ सौ अड़सठ रुपये है। प्रसाद इंस्टीट्यूट लखनऊ की ग्यारह लाख तीन हजार नौ सौ बत्तीस रुपये है। टीएस मिश्रा लखनऊ की बारह लाख निन्यानवे हजार एक सौ निन्यानवे रुपये है। नोएडा इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट गौतम बुद्ध नगर की ग्यारह लाख बानवे हजार दो सौ ग्यारह है। जीएस medical college हापुड़ की ग्यारह लाख अठहत्तर हजार आठ सौ बानवे है। सरस्वती उनावा की ग्यारह लाख उनसठ हजार छह सौ दस है। United institute medical sciences Prayagraj जो इलाहाबाद हुआ करता था पहले, ग्यारह लाख नब्बे हज़ार चार सौ एक है। नेशनल कैपिटल की जो मेरठ की कॉलेज है बारह लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ सत्रह है। कृष्ण मोहन मथुरा की ग्यारह लाख अठहत्तर हज़ार आठ सौ छप्पन है। वर्णाजन वरुणार्जन की है, शाहजहांपुर में है, बारह लाख दस हज़ार है इसमें। इसके बाद वेंकटेश्वरा अमरोहा की ग्यारह लाख दस हज़ार पाँच सौ आठ है और नारायणा की कानपुर में है बारह लाख चौदह हज़ार छह सौ तिरासी रुपीज fees है। तो ये इनकी ट्यूशन fees है, ये नॉन माइनॉरिटी कॉलेज की ट्यूशन fees है। अभी माइनॉरिटी कॉलेज की ट्यूशन fees फिक्स नहीं हुई है, जैसे ही ये जारी हो जाएगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। अब इसके अलावा बात करते हैं हिडन चार्जेज की, तो यूपी में कोई किसी प्रकार का हिडन चार्जेज नहीं है किसी भी कॉलेज में। तो मेरे पिछले साल के स्टूडेंट भी इन कॉलेजों में पढ़ रहे हैं, तो किसी प्रकार का कोई हिडन चार्जेज इनमें नहीं है। अगर फिर भी कोई कॉलेज हिडन चार्जेज लेता है तो आप इनकी शिकायत कर सकते हैं। अभी इसमें जो छात्रावास शुल्क है, हॉस्टल fees नॉन एसी के लिए एक लाख पचास हजार प्रतिवर्ष है। पिछले साल भी यही fees थी। एसी की एक लाख पिछहत्तर हजार पर ईयर है। इसके अंदर मैस भी शामिल है। एक रूम में दो से ज़्यादा स्टूडेंट नहीं रखे जाएंगे, ये क्लियर लिखा हुआ है। छात्रों को ब्रेकफास्ट, लंच और डिनर उपलब्ध करवाया जाएगा और वो आहार पौष्टिक और वैरायटी का होगा। तो ये हॉस्टल में ही ये मैस इंक्लूड है। इसके अलावा सिक्योरिटी डिपॉजिट तीन लाख रुपए है जो admission के टाइम होती है और वो एक ही बार होती है। इसके अलावा इसमें जो मिसलियंस fees है वो eighty five thousand six hundred per year है। ये थोड़ी सी इस साल पाँच हज़ार छह सौ रुपये की बढ़ोतरी हुई है, पिछली बार ये एट्टी थाउजेंड था। तो इसके अंदर जो आ जाते हैं बाकी के चार्जेज वगैरह, वो विश्वविद्यालय पंजीकरण development fees, library fees, student association fees, gym and sports fees, प्रवेश शुल्क, परीक्षा शुल्क आदि सारे इसमें शामिल हैं। तो इसमें कोई हिडन चार्जेज नहीं है किसी भी कॉलेज में। अगर कोई कॉलेज आपसे हिडन चार्जेज लेता है इन fees के अलावा तो आप उसकी शिकायत कर सकते हैं। तो ये यूपी स्टेट का एक इंफॉर्मेशन था fees का जो इस साल के लिए जारी हो चुका है। बाकी स्टेट्स में fees टेन परसेंट से ट्वेंटी परसेंट के बीच में बढ़ रही है, लेकिन इस स्टेट में इतना ज़्यादा इंक्रीमेंट नहीं हुआ है। इसमें ज़्यादा से ज़्यादा तीन से पाँच परसेंट के बीच में इंक्रीमेंट हुआ है fees का।
तो इसमें जो कट ऑफ रह सकती है वो कट ऑफ हम इस बार मान रहे हैं कि 200 के नियर बाई इसकी कट ऑफ रह सकती है। अब जो इसमें जानने वाली बात यह है कि इसमें first round की कट ऑफ ज़्यादा रहती है, सॉरी first round की कट ऑफ कम रहती है, second राउंड और mop up राउंड की कट ऑफ private कॉलेजेस के लिए ज़्यादा रहती है। क्योंकि इसका कारण यह है कि शुरू में स्टूडेंट इस स्टेट को कम प्रिपेयर करते हैं, उसके बाद में उनके स्टेट में उनको seat नहीं मिलती है, fees ज़्यादा होती है, तो फिर second राउंड और mop up राउंड में इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। इस कारण से इस स्टेट की कट ऑफ second और mop up में ज़्यादा रहती है, first round में कम रहती है। तो ये एक छोटी सी जानकारी थी यूपी स्टेट के बारे में। बाकी मैंने आपको जानकारी जितनी थी वो सारी इसमें दे दी है, फिर भी कोई अपडेट मिलेगा तो मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। तो मिलेंगे नए वीडियो में नई अपडेट के साथ में। आ, तब तक के लिए मैं आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।